हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक, Peeche Pada Panchak। Bankelal, पंचक के प्रभाव को समाप्त करने की समयावधि समाप्त हो गई। अब मैं तुम्हारे पीछे छोड़ रहा हूँ मृत्यु, अर्थात खसमानुखानी को। <laughs> खसमानुखानी छू, जो आज्ञा महामहिम पंचक। नहीं, मैंने इसमें समृद्धि रत्न, रत्न, सत्य रत्न, चिरयुवा रत्न एवं शनि रत्न तो प्राप्त कर ही लिए, अब केवल स्वर्णिम रत्न प्राप्त करना शेष रह गया है। मुझे कुछ समय और दो। प्रेत जैसे उस शैतान की दृष्टि वृक्ष के नीचे से किसी के गुजरने की प्रतीक्षा में लगी थी। साथियों, तैयार रहो, कोई ना कोई अवश्य गुजरेगा इस वृक्ष के नीचे से। चिंच पोंक चिंच पोंक। पंचक के प्रभाव से मुक्त होने के लिए चार रत्न तो मैंने प्राप्त कर लिए हैं, अब मुझे प्राप्त करना है अंतिम रत्न। <laughs> टिकट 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 टिकट, चिच पोंक चिच पोंक। वो मारा, वो निकला एक मानव और एक अश्व प्राणी पेड़ के नीचे से। हे हे हे, बोलो तारा रारा, हे हे हे, बोलो तारा रारा। शिकार पेड़ के नीचे से निकल गया, बोलो तारा रारा, हे हे हे, आक्रमण। शीघ्र ही, मेरा नाम है पेड़ा, मैं उस पेड़ की डाल पर रहता हूँ और उस पेड़ के नीचे से गुजरने वाले को अपना शिकार बनाता हूँ। अब मैं और मेरे साथी तुझे और तेरे घोड़े को मारकर तुम्हारे मांस का भक्षण करेंगे और रक्त का पान करेंगे। हे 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 हे। क्या घोड़े को भी मारोगे? किंतु पेड़ा भाई, हमें पता नहीं था कि उस पेड़ के नीचे से नहीं गुजरते। हम उस पेड़ के नीचे से होकर वापस चले आते हैं। चल चेतक, आप लौट चले। चल चेतक भाग। कैसे भागूं, पीछे से मुझे अजगर ने जकड़ा हुआ है। अरे बाप रे, कमबख्त चेतक, तूने पहले क्यों नहीं बताया? हा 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 हा, अब तू फंस गया बांकेलाल। एक शाप के कारण मैं तब तक किसी को नहीं मार सकता जब तक कोई मुझ पर हाथ ना उठा दे। अब तुझे मारने के लिए मैं स्वतंत्र हूँ। हे हे हे। किंतु मैंने तुझ पर हाथ नहीं चाबुक उठाया। स्वामी बचाओ। ओ तो क्या हुआ, तुझे मेरे साथी मारेंगे। साथियों, इसकी खाल उतार कर मुझे दे दो, मैं उसे धूप में सुखाकर उसका खाल पापड़ बनाऊंगा और फिर चाट मसाला लगा कर खाऊंगा। हे हे हे। मैं इसके कानों के पर्दे खाऊंगा। आ, मैं इसकी आंखें। बांकेलाल ने हाथ बढ़ाकर तोड़ ली उस वृक्ष की टहनी और स्वाक। आ, शैतानों दूर रहो मुझसे। अरे वाह, एक गिद्ध तो टहनी की चोट से भी मारा भी गया। इसका अर्थ ये हुआ कि इन्हें मैं मार सकता हूँ। <laughs> सड़ाक, तूने मेरे भाई को मारा और अब मुझे भी मारा। गिद्ध गिद्ध गिद्ध। ये क्या, ये क्यों नहीं मरा? पहले वाला गिद्ध तो टहनी के एक ही चोट में मारा गया था। आ, गिद्ध मारा गया। गर मार मार कर इसका भुरकस निकाल दो, फिर आराम से इसका भक्षण करेंगे। हे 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 हे।
ए, स्वामी बचाओ आ। बेटे बाके तोड़ एक और टहनी कड़ाक। बिच्छू बिच्छू अपना डंक बांके लाल से दूर रख। सड़ाक आ। गिद्ध नोच डालो इसको। सड़ाक क्वाक। आजा आजा बच्चू ये भी गया काम से। <laughs> खजूरे मकड़े चूस लो इसका रक्त। हे हे कर इसके कान में घुसकर इसका भेजा खा लूँगा। <laughs> आइए क्या मेरे पहले के वारों ने दो विषैले बिच्छू और गिद्धों को तो तुरंत ही मार डाला था किंतु इन पर मेरे प्रहारों का कोई प्रभाव क्यों नहीं हुआ? सहसा ही बांकेलाल के मस्तिष्क में एक विचार कौंधा। ओ हाँ अवश्य ऐसा ही हुआ होगा। हे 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 अब शीघ्र ही मैं तेरा खाल का खाल पापड़ चाट मसाला लगा कर खाऊँगा। हा हा हा। बांकेलाल ने वृक्ष से टहनी तोड़ी और आ हो अपति की हो सड़ाक सड़ाक आ वो मारा। <laughs> ए, स्वामी बचाओ। दुष्ट छोड़ दे चेतक को। ए, मुझे बाहर निकल दे दुष्टनाथ क्योंकि मेरी नींद करने का समय हो गया है। आ इसी के साथ अजगर ने चेतक को बाहर उगल दिया और ए, स्वामी ने मुझे बचा लिया। वाह। आ, अजगर भी मारा गया अब तू नहीं बचेगा। बच्चू पेड़ा अब मैं तो बचूँगा किंतु तू नहीं बचेगा क्योंकि मुझे तेरी मृत्यु का रहस्य पता चल चुका है। पत्तों वाली टहनी के प्रहार के पश्चात एक पत्ता टूटने से एक प्राणी की मृत्यु होती है। एक के कर तेरे साथी को मारे गए अब तेरी बारी है। हे हे अरे पर ये क्या? तू मरा क्यों नहीं? टहनी के प्रहार से। प्रहार के पश्चात सभी पत्ते तो झड़ गए। हे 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 हे। तू मेरे निशाचरों की मृत्यु का रहस्य तो समझ गया किंतु मेरी मृत्यु का रहस्य तुझे नहीं पता। हाँ हाँ अब तू नहीं बचेगा बच्चू। था ओ! और जान से हाथ धो बैठेगा। हा हा हा। नहीं तड़ाक। स्वामी पर हाथ उठाता दुष्ट। पेड़ा ने चेतक को उठा फेंका। दुष्ट घोड़े। उड़प्पा दिखे होगा। पे, पेड़ा बाके की छाती में काष्ठ त्रिशूल घोंपी देता किंतु तभी कड़ा। ओह त्रिशूल मेरे हाथों से छूट गया। और ये स्वर कैसा है? ये तो छैला है। उसने पूरा वृक्ष ही उखाड़ दिया। थाड़! ऐसा करना आवश्यक था पिताश्री क्योंकि इस दुष्ट की मृत्यु एक पत्ते के टूटने और टहनी के प्रहार से नहीं बल्कि वृक्ष के प्रहार से एवं वृक्ष के सभी पत्ते टूटने से होनी थी। ओ! दुष्ट पेड़ा पेड़ सहित गायब हो गया। <laughs> तो तुमने व्यर्थ ही आने का कष्ट किया छैला। जिस प्रकार मैंने उसके साथियों को मार डाला उसे भी मार डालता। हाँ किंतु स्वामी उसका उपकार मान लो क्योंकि वृक्ष उखाड़ने जितनी ताकत उत्पन्न करने के लिए आपको कई जन्म लग जाते। आपको संकट में देख रोका नहीं गया पिताश्री। <laughs> फिर आऊँगा। <laughs> शुक्र है मुसीबत जल्दी ही चली गई। अरे मुसीबत मत कहो स्वामी वो आपका पुत्र है। कुछ रहस्य में घट रहा था वो तो बच गया। कब तक बचेगा? <laughs> पूर्व कॉमिकों अनमोल रतन, सत्य रतन, पाताल भैरवी एवं शनि रतन में आपने पढ़ा कि राजा विक्रम सिंह, रानी स्वर्णलता, महामंत्री सेनापति सहित बांकेलाल पर लग गया था पंचक योग, जिसके प्रभाव को समाप्त करने के लिए बांकेलाल को पाँच अनमोल रत्न प्राप्त करने आवश्यक थे। चार रत्न वो प्राप्त कर चुका था। इसी बीच पाताल भैरवी ने बांकेलाल के बाल से उसके पुत्र छैला को भी उत्पन्न किया, जिसने कदम कदम पर बांकेलाल की मदद कर अपने पुत्र होने का कर्तव्य पूरा किया। किंतु अब अनमोल रत्न प्राप्त करने की समय अवधि समाप्त हो जाने के कारण बांकेलाल पर लग गया था पंचक। चल चेतक, अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें प्राप्त करना है अंतिम रत्न, स्वर्णिम रत्न, जो धारक के भविष्य को स्वर्णिम करता है। बाकी चेतक पर सवार होकर एक नदी के किनारे आ पहुँचा। ये तो कुछ का कुछ दिखता है नदी में, कुछ का कुछ दिखता नदी। हमें इस नौका द्वारा नदी पार करनी होगी। स्वामी ध्यान नहीं दे रहे, पर मुझे इस नदी के नाम कुछ विचित्र लग रहा है। अरे ये नौका तो बिना चप्पू चलाई चल पड़ी। वाह, कितना सुंदर कमल का फूल है, इसे तोड़ लेता हूँ। हैं, सावधान स्वामी, कमल के फूल तो झील में होते हैं। बा बाकेलाल के स्पर्श के साथ ही कमल का फूल भयंकर अजगर में परिवर्तित हो गया। अरे बाप रे, ये तो अजगर है। हे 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 हे। बेटा अजगर, अब मुझे समझ में आ गया कि ये चप्पू यहाँ क्यों रखा है, तेरा अंत करने के लिए। वो तो मेरा भाई है। अरे ये तो चप्पू भी अजगर ही है। भैया भैया, इसे मैं खाऊंगा, तुम घोड़ा खा लो। ही अभी थोड़ा खा लो, मेरा मतलब दोनों भाई स्वामी से ही काम चला लो। ठीक है, ये नौका पर है, इसे तू खा ले, पानी में आया तो मैं खा लूँगा। चेतक, हम नौका में रहे तो चप्पू अजगर हमें खा जाएगा, बचने के लिए पानी में कूदे तो कमल अजगर खा जाएगा। मैं तो पहले ही कह रहा था कि नदी के नाम में कुछ गड़बड़ है। अरे वाह, चला चेतक, चट्टान पर कूद जाते हैं। इस फिसलनी चट्टान पर मैं कैसे खड़ा रहूँगा? बाकेलाल चट्टान पर कूद गया। स्वामी मुझे छोड़कर मत जाओ। देखते ही देखते चट्टान परिवर्तित हो गई विशालकाय मगरमच्छ मगरमच्छ में। मर गया, ये चट्टान नहीं मगरमच्छ है। बाकेलाल छलांग लगाकर वापस नौका पर आ पहुंचा। मगरमच्छ की अपेक्षा अजगर से लड़ना आसान होगा। आ, लात देवता के शाप के कारण मेरी मृत्यु लात खा खाकर ही होनी थी। ये तो मर गया। चलो अब कम से कम नौका में तो हम सुरक्षित हुए। तभी ये नौका नहीं विशालकाय कछुआ है, ये हमें जलप्रपात की ओर ले जा रहा है। मर गए, ये जलप्रपात तो बड़ा भयंकर है। अबे रुक। <laughs> अब क्या करें, इस जलप्रपात में गिरने के पश्चात तो हमारी हड्डियां भी नहीं मिलेंगी। मरने के बाद हड्डियों का करना भी क्या है। हमें पहले ही खतरे को भाप लेना चाहिए था कि ये नदी कुछ का कुछ दिखाती है। हड़प्पा दिखी होगा। अरे ये रस्सी का बंदा किसने फेंका? साए। पिताश्री घबराना नहीं, इस कछुए की क्या मजाल जो ये आपको जलप्रपात में गिरा दे। छैला फिर आ गया। फंदा खींचने के कारण कछुआ तो दम घुटने से मर गया, किंतु आपके प्राण बच गए पिताश्री। मैं उसकी गर्दन बस मरोड़ी देने वाला था, वो फिर बच गया। कब तक बचेगा? अच्छा पिताश्री मैं चलता हूँ, फिर आऊँगा। चेतक, आखिर ये हो क्या रहा है? पहले पेड़ा मेरे पीछे मृत्यु बनकर पड़ गया, फिर कुछ का कुछ दिखता नदी। आ हा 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 हा, कौन हंस रहा है? का से कबूतर, खा से खरगोश, गा से गमला और मैं हूँ पा से पंचक। पंचक? कौन पंचक? कहीं ये वही तो नहीं?
पंचक को बोल गया, मैं से मूर्ख, मेरे दुष्प्रभाव को खत्म करने के लिए ही तो तू आज से अनमोल रत्न एकत्रित करता फिर रहा है। ओह, तो क्या तुम वही पंचक हो? हाँ, मैं वही प से पंचक हूँ। ब से बाकेलाल, पंचक के प्रभाव को समाप्त करने की समयावधि कल सूर्यास्त के साथ ही समाप्त हो जाएगी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। बाकेलाल, अब मैं तुम्हारे पीछे माँ से मृत्यु छोड़ चुका हूँ। हे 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 हे, लो मिलो अपनी मृत्यु अर्थात खा से खसमानु खानी से। हे हे, मैं हूँ मृत्यु खसमानु खानी। मृत्यु। बाकेलाल, पेड़ा और नदी के कारण तुम्हें मृत्यु की जिन स्थितियों से गुजरना पड़ा वो मैंने ही उत्पन्न की थी तुम्हें मृत्यु के एहसास कराने के लिए। बाकेलाल, पेड़ा और नदी के कारण तुम्हें मृत्यु की जिन स्थितियों से गुजरना पड़ा वो मैंने ही उत्पन्न की थी तुम्हें मृत्यु का एहसास कराने के लिए। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैंने समृद्धि रत्न, सत्य रत्न, चिरयुवा रत्न एवं शनि रत्न तो प्राप्त कर ही लिए हैं। अब केवल स्वर्णिम रत्न प्राप्त करना रह गया है। मुझे कुछ समय और मिलना चाहिए।
हे हे हे, मृत्यु ने भी भला किसी को समय दिया है।
हाँ से हे हे हे। तेरी मृत्यु के पश्चात विशालगढ़ के राजा वा से विक्रम सिंह, रानी सा से स्वर्णलता, माँ से महामंत्री और सा से सेनापति पर भी टूटेगा मृत्यु का कहर। नहीं, तुम ऐसा अनर्थ नहीं कर सकते। मृत्यु को भी अपने साथ लेकर जाओ।
जब तक तुझे मृत्यु के द्वार तक नहीं पहुंचा देती मैं नहीं जाऊंगी। हाँ तो बाकेलाल बच धड़ाक।
बहुत ना बेइंसाफी है ये। स्वामी बचो।
अब तेरा क्या होगा बाकेलालिया?
ओह, देखो मैं पेड़ के नीचे दब गया हूँ। तुमने कहा था कि जब तक तुम मुझे मृत्यु के द्वार तक नहीं पहुंचा दोगी तब तक नहीं जाओगी। अब तो मैं मृत्यु के द्वार पर खड़ा हूँ, अब तो जाओ। आ।
तो पेड़ के नीचे नहीं दबा बाकेलाल, टहनी के नीचे दबा है। और ये बात तुझे अपनी बगल में खड़े उस भयंकर काले विषधर को देखते ही पता चल जाएगी।
सांप।
हिस्सी फुस्सी, मुझे 103 बुखार हो रहा है और मेरे बुखार की औषधि है मानव का रक्त, जो उसे डसने से ही मुझे प्राप्त होगा। <laughs> हिस्सी फुस्सी।
अबे नहीं बच बाके
दुष्ट। आ देखा बाके लाल, तेरे ऊपर पेड़ नहीं बल्कि टहनी गिरी हुई थी, वो भी चाबुक जैसी, अन्यथा तू उठ नहीं पाता।
मृत्यु बहन, अब तुम क्या करोगी?
मृत्यु दूंगी और क्या।
देखो, मैंने तुम्हें बहन कहा है, तुम्हारा तो कोई रिश्तेदार भी नहीं होगा। क्या तुम अपने इकलौते भाई को भी मार मार दोगी? और देखो, दो दिन बाद रक्षाबंधन भी है, क्या तुम अपने भाई को अर्थात मुझे राखी नहीं बांधोगी?
मूर्ख, रक्षाबंधन पर भाई बहन की रक्षा का वचन लेता है, किंतु मैं तो मृत्यु हूँ, मुझे भला किसका भय? तू किससे मेरी रक्षा करेगा? तू तो मुझसे ही अपने प्राणों की याचना कर रहा है। <laughs> हाँ, जब तू इतना कह रहा है तो मैं तुझे एक शर्त पर थोड़ी मोहलत दे सकती हूँ।
जल्दी बताओ वो शर्त।
मुझे आम का अचार बहुत पसंद है। मैं यहाँ मृत्युम्बा देवी के नाम से भी प्रसिद्ध हूँ। तुझे पंचक प्रभाव मुक्त यज्ञ होने तक एक मर्तबान आम का अचार मेरे मंदिर में भेंट चढ़ाना होगा। साथ में परोठे भी हो जाए तो और भी अच्छा। यदि तू ऐसा करेगा तो मैं तब तक तुझ पर मृत्यु के आघात नहीं करूंगी।
मुझे मंजूर है। बाकी चेतक पर सवार होकर दौड़ पड़ा। भाग चेतक, किसी नगर में पहुंचकर तुरंत अचार का मर्तमान खरीद कर मृत्यु को भेंट में देना होगा। परौठे भी तो देने हैं स्वामी, और हाँ परौठे भी तो देने हैं। बांकेलाल शीघ्र ही एक नगर में पहुँचा। स्वर्णिम रथ भी स्वर्ण नगरी के राजा स्वर्ण सिंह के पास ही है। यहाँ तो प्रत्येक नागरिक के हाथ में अचार के मर्तमान थमे। चेतक लगता है यह हमारा काम सरलता से बन जाएगा। अरे सुनो भाई, मुझे एक मर्तमान आम के अचार की आवश्यकता है। क्या तुम अपना अचार का मर्तमान मुझे बेचोगे? एक मर्तमान आम का अचार? यहाँ तो कोई तुम्हें अचार की एक फाड़ी भी नहीं देगा। वो देखो, वो मृत्युम्बा देवी खसमानु खाने का मंदिर है। कहते हैं मृत्युम्बा देवी को आम का अचार अत्यधिक पसंद है। देवी को प्रसन्न करने के लिए यहाँ के लोग प्रत्येक माह मृत्युम्बा देवी के मंदिर में अचार चढ़ाते हैं। ऐसा करने से यहाँ किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती। तो फिर मुझे अचार कहाँ मिलेगा? तो महाराज के पास जाओ, उनके पास स्वर्णिम रत्न है, जिससे उन्हें अचार चढ़ाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। हाँ, किंतु किसी ज़रूरतमंद को देने के लिए वो अपने पास एक मर्तबान अवश्य रखते हैं। उधर उसी समय महाराज यहाँ के लोग अकाल मृत्यु से बचने के लिए मृत्युम्बा देवी को अचार चढ़ाते हैं। हा हा, छीन लो राजा के हाथ से अचार का मर्तबान। आज राजा देवी को अचार नहीं चढ़ा पाएगा। इस प्रकार मृत्युम्बा देवी उससे रुष्ट होकर उसकी मृत्यु का योग उत्पन्न करेगी। ओ राजा चपड़गंजू, जिसकी पुत्री आखियाँ मिलाऊं ने मुझे मंदिर में आँख मारी थी और मेरे साथ विवाह का प्रस्ताव रखा था, किंतु मेरे इनकार करने पर मुझ पर ही आँख मारने का दोष मढ़ दिया था। इसी से क्रोधित होकर राजा चपड़गंजू ने आक्रमण कर दिया है। राजा, अभी भी समय मुझसे विवाह कर लो, मेरा शनि भारी है, अर्थात मुझ पर शनि की छाया है। मुझे ऋषि आँख फड़काचार्य ने यह बताया था कि जिस भी पुरुष को देखकर मेरी एक आँख मरेगी, यदि मैं उससे विवाह करूँगी तो मुझ पर से शनि का प्रकोप हट जाएगा। किंतु ऋषि विघ्नटा विघ्नटालाचार्य ने मुझे यह बताया कि यदि मैं आँख मारने वाली कन्या से विवाह करूँगा तो उसकी शनि की छाया मुझे जकड़ लेगी और मेरा अर्थ कर, मेरा अनर्थ करेगी, अतः मैं तुमसे विवाह नहीं कर सकता। राजा, ता फिर तो की हो हे हे कर। अरे अचार का मर्तबान क्यों छीन रही हो? शाबाश पुत्री, तुमने मर्तबान छीन लिया, अभी अचार मैं खाऊँगी। भागो, हमारा काम हो गया, अब मरेगा राजा। अरे मैं अचार के कारण नहीं मरने वाला, मेरे पास स्वर्णिम रत्न है जिसके कारण मुझे मृत्यु नहीं आ सकती। मेरा मुंह क्या देख रहे हो, उन्हें रोको, उनकी यह मजाल कि मेरे हाथ से अचार लेकर भागे, उससे अचार का मर्तबान वापस लेकर आओ। किंतु हम देवी को अचार चढ़ाए बिना यहाँ से नहीं जा सकते। तो फिर मैं उनका पीछा करता हूँ। महाराज, शत्रुओं की सेना के पीछे अकेले मत जाइए। ठीक उसी क्षण बांकेलाल घोड़ा दौड़ाता हुआ वहां पहुंचा। बचाओ बचाओ! चेतक, ये सब लोग बचाओ बचाओ क्यों चिल्ला रहे हैं? और इन सब के हाथों में तो अचार के मर्तबान भी हैं। क्यों भैया, तुम लोग बचाओ बचाओ के चीख रहे हो? अकाल मृत्यु से बचने के लिए हम लोग यहाँ मृत्युम्बा देवी को अचार चढ़ाते हैं, किंतु राजा को अचार चढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि उसके पास है स्वर्णिम रत्न। राजा चपड़गंजू और उसकी पुत्री हमारे महाराज के हाथ से अचार छीन कर ले गए। हमारे महाराज अकेले ही शत्रुओं के पीछे चले गए, उनके प्राण संकट में।
यह सुनते ही बाकेलाल ने अपना घोड़ा भी उसी दिशा में दौड़ा दिया। भाग चेतक, हमें अचार राजा ही देगा, उसे बचाना होगा। राजा स्वर्ण सिंह शत्रुओं का पीछा करते हुए अपनी सीमा से बाहर आ गए। तब राजा, अचार का मर्तबान मुझे वापस दे दे। राजा स्वर्ण सिंह, वो देखो, तुम्हारा अचार हमारे खेमे में उपस्थित सैनिक और मेरी पुत्री परोठे के साथ खाएँगे। अभी भी समय है महाराज, मुझसे विवाह कर लो। <laughs> नहीं। दोनों राजाओं की तलवारें आपस में भिड़ गईं। खनाक! ओ, मेरी तलवार! फिर इससे पूर्व के राजा चपड़गंजू तलवार के प्रहार से राजा स्वर्ण सिंह की गर्दन काट देता। सड़ाक! अगले ही पल बाकेलाल ने फंदा फेंक कर राजकुमारी के हाथ से खींच लिया अचार का मर्तबान भी। घबराइए नहीं महाराज, और अचार की चिंता छोड़कर जान बचाइए। मेरा नाम बाकेलाल है और यह है मेरा घोड़ा चेतक। चेतक, तू भी भाग। अरे पकड़ो उन्हें। क्रोधित और राजकुमारी अखियाँ मिलाऊं ने तीन भाले एक साथ शत्रुओं की ओर उछाल फेंके। साए साए साए। भालू देवता की ये दिव्य भाले शत्रु का अंत के बिना वापस नहीं लौटते। दिव्य भाले बाकेलाल और राजा स्वर्ण सिंह के पीछे लग गए। बाकेलाल, तीन भाले हमारा अंत करने के लिए हमारे पीछे उड़े आ रहे हैं। क्या? मगर तीन क्यों? ये तीन भाले हमें मारने के लिए हमारा पीछा भी कर रहे हैं। अवश्य ही ये दिव्य भाले हैं और हमारा अंत करके ही रहेंगे। साए साए। अभी तक हमने खसमानू खानी को अचार और पराठे नहीं खिलाए हैं, अतः ये भाले हमें मार भी सकते हैं। चेतक बड़ा पदक होगा। थाड़! चेतक का मकद आगे क्यों नहीं देखा? आ! भाले इधर उधर झाड़ियों में जाकर गिरे। अगर हुड़प्पा कुछ नहीं हो सकता। भालों ने झाड़ियों में छुपे शेर को मार डाला, किंतु ये तो हमें मारने आ रहे थे। पिताश्री, मेरे रहते भला उन भालों की क्या बिसात थी जो आपको आकर लगते? छैला तुम? हाँ, आपने पुकारा और हम चले आए। इस कमबख्त को मेरे संकट में फंसे होने की सूचना किस प्रकार मिल जाती है? भाले राजकुमारी के शत्रु का अंत करके ही लौटने थे। भाले वापस लौट रहे हैं, क्योंकि सिंह तो सभी के शत्रु होते हैं। देखते देखते छैला भी गायब हो गया। तो फिर मैं भी चलता हूँ। राज्य में वापस पहुँचने के बाद बाकी ने अचार का मर्तबान वापस राजा स्वर्ण सिंह को सौंप दिया। तुमने मेरे प्राण बचाए, बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? मुझे एक मर्तबान अचार और कुछ परोठों की आवश्यकता है। बाकेलाल, ये लो अचार का भरा मर्तबान और परोठे। बाकेलाल ने अचार परोठे मृत्युम्बा देवी के मंदिर में चढ़ा दिए। मृत्युम्बा देवी को अचार व परोठे की भेंट स्वीकार हो। तभी बाकेलाल, तेरी यह भेंट मैं स्वीकार नहीं करूंगी, मैं तुझसे रुष्ट हूँ। मंदिर का घंटा तेरे सर पर गिरने से तेरी मृत्यु तुरंत हो जाएगी। मगर क्यों? क्योंकि तूने राजा स्वर्ण सिंह के प्राण बचाए हैं। वो तो मैंने अचारों पराठे उससे प्राप्त करने के लिए ऐसा किया है। बाकेलाल, तुझे तुम्हें पता नहीं है कि राजा की मृत्यु की घड़ी तो कब की आ चुकी है, किंतु राजा स्वयं को अभी तक बचाए हुए और मुझे यमराज श्री से हर रोज डांट खानी पड़ती है। मैं कुछ समझा नहीं, यदि राजा की मृत्यु की घड़ी आ चुकी है तो फिर वो अभी तक कैसे बचा हुआ है? स्वर्णिम रत्न के कारण जब तक वो रत्न राजा के अधिकार में रहेगा तब तक मैं उसे मार नहीं सकती। स्वर्णिम रत्न राजा के प्राणों की रक्षा केवल उसके राज्य की सीमा में ही कर सकता है। आज वो भूलवश अपनी सीमा से बाहर चला गया था, किंतु तुम्हारे कारण वो बच निकला, अन्यथा आज उसे मृत्यु आ चुकी होती।
यदि ऐसी बात है तो मुझे एक अवसर दो, मैं उससे स्वर्णिम रत्न प्राप्त कर लूँगा। तब तुम सरलता से उसका अंत कर सकती हो, क्योंकि तुम जानती हो कि उस रत्न की मुझे भी आवश्यकता है। यह इतना सरल नहीं होगा। राजा ने स्वर्णिम रत्न को कहीं सुरक्षित रख छोड़ा है। वो ना तुम्हें उस स्थान के विषय में बताएगा और ना ही रत्न देगा। यह कार्य तुम मुझ पर छोड़ दो। तुम केवल अचार परोठे की ये भेंट स्वीकार करो। ठीक है, मैं तेरी ये भेंट स्वीकार करती हूँ। बाकेलाल तुरंत राजा के पास पहुँचा। आओ बाकेलाल, अब तुम मेरे अतिथि हो, रथ पर सवार हो जाओ। तुम्हारे घोड़े को मेरे सैनिक ले आएँगे। अवश्य महाराज। बाकेलाल ने घोड़े चेतक की काठी के नीचे से सत्य रत्न निकाल लिया। इस रत्न को मैंने अपने पास नहीं रखा, अन्यथा मुझे हर समय सत्य ही बोलना पड़ता, जबकि मेरा गुजारा झूठ बोले बिना नहीं चलता। इस रत्न की मदद से राजा सत्य बोलेगा और सत्य के सिवाय कुछ नहीं बोलेगा। तब महाराज, मुझे अतिथि बनाने से पहले ये भेंट स्वीकार करें। वाह, ये तो बहुत सुंदर रत्न है। ये तो उस सुंदर रत्न के सम्मुख कुछ भी नहीं है महाराज, जैसा आपके पास है, अर्थात स्वर्णिम रत्न। हाँ बाकीलाल, ये स्वर्णिम रत्न से तो सुंदर नहीं है। आपने उस रत्न को कहाँ रखा है? स्वर्णिम रत्न मेरे स्वर्णिम भविष्य का प्रतीक है। मैंने उसे अपने सिरहाने की रुई में रखा है। उसी समय कहीं पर। आहा, सिरहाने की रुई में? पता चल गया, पता चल गया। हे जल तर्पण, वापस जल में जा। फूटी किस्मत को भी स्वर्णिम बना देने वाला स्वर्णिम रत्न राजा स्वर्ण सिंह के पास है। ये पता लगाने के बाद मैं कई दिनों से इसकी ताक में था कि कब राजा उस रत्न के विषय में किसी से बात करे या उसे गुप्त स्थान से निकाल कर देखे, ताकि मुझे स्वर्णिम रत्न के स्थान के विषय में पता चल जाए। अब मुझे स्वर्णिम रत्न प्राप्त करने से कोई नहीं रोक सकता। तभी आ! ओह, थोड़ा सा प्रसन्न होते ही मेरी किस्मत फूट गई और आकाश से गिरी बिजली से टूट कर यह वृक्ष मेरे ऊपर आ गिरा। मैं जब भी थोड़ा भी प्रसन्न होता हूँ तो मेरी किस्मत फूट जाती है और मुझ पर संकट टूटते हैं, इसलिए तो मेरे माता पिता ने मेरा नाम भी फूटी किस्मत रख दिया। ओ, शिकार सामने ही है, आ जाओ बच्चों। कर अजी थोड़ा सा दिमाग से काम लो, राक्षस है, जान ले लेगा। बिल्लो रानी, कहो तो अपनी जान दे दूँ। हाँ हाँ अरे समझा कर, वो राक्षस है तो क्या हुआ, ये तो वृक्ष के नीचे दबा हुआ है। डरो नहीं बच्चों, टूट पड़ो इस पर। कर। ओह, सिंह परिवार, ये तो मुझे ही खाने आ रहे हैं। राक्षस फूटी किस्मत किसी तरह से वृक्ष के नीचे से निकला और उसे सिंह परिवार पर उछाल फेंका। आ, कभी कोई काम ठीक से मत करना, एक हिरण तो पकड़ा नहीं गया, राक्षस मारने चले हैं, मैं तो तुमसे विवाह करके पछताई। पिताश्री शेर होकर पिट गए, शेर का नाम पूरी मिट्टी में मिला दिया। अब मेरी किस्मत फूटी नहीं रहेगी, क्योंकि अब मुझे पता लग गया है कि स्वर्णिम रत्न राजा स्वर्ण सिंह के कक्ष में उसके सिरहाने की रुई में रखा है। आप ज़्यादा खुश मत हो, वरना फिर फूट जाएगी किस्मत। अब तुम्हारी बाजुओं में दम है तो राक्षस की तरह उठाकर फेंको वृक्ष को। राक्षस गदा लेकर महल में पहुँचा और धाड़ आ आ राक्षस आ गया, भागो। काक, आज मुझे कोई नहीं रोक सकता। कई राक्षस मिलकर भी राक्षस फूटी किस्मत का रास्ता नहीं रोक सके। धाड़, राक्षस आ गया, भागो।
राजा स्वर्ण सिंह बाकेलाल के साथ महल में आ पहुँचा। महाराज गजब हो गया। राक्षस फूटी किस्मत से रानी को उधेड़ को स्वर्ण रत्न ले गया। अब आप रात को सिर के नीचे क्या रखेंगे? क्या? राक्षस से रत्न वापस लाना होगा। वो रत्न लेने ही तो मैं यहाँ आया हूँ। स्वर्णिम रत्न का मिलना आवश्यक है। मैं राक्षस की खोज में जाता हूँ। ये बाकेलाल क्या कह रहा था? वो रत्न लेने ही यहाँ आया था। मुझे भी इसके पीछे जाना होगा, क्योंकि यदि बाकेलाल स्वर्णिम रत्न प्राप्त करने में सफल हो गया तो फिर मेरा क्या होगा? राक्षस फूटी किस्मत आज बेहद प्रसन्न था। आज मुझे स्वर्णिम रत्न प्राप्त हो ही गया। अरे वाह, प्रसन्न होने पर भी मेरी किस्मत नहीं फूटी, अर्थात मुझ पर कोई संकट नहीं टूटा। संकट टूटने ही वाला है। प्रसन्नता के आवेग में भागे रा, जाते राक्षस फूटी किस्मत को शिकारियों द्वारा खोदा गया वो गड्ढा भी दिखाई नहीं पड़ा। आ, घास फूस से ढका गड्ढा। अरे ये तो वही राक्षस है जो वृक्ष के नीचे दबा हुआ था। अब ये हमें अपना भोजन बनाने के लिए गड्ढे में भी आ गया। अजी कुछ करो। जब देखो मेरी इज़्ज़त का कचरा करती रहती है। आज दिखाई देता हूँ तुझे। आ! राक्षस ने भी सिंह को उठाकर पटक मारा। अब मेरी किस्मत फूटी नहीं रही जो तू मुझे मार कर खाने की फिराक में है। अजी मैंने कहा लानत है। हम्म, ये बात कर ओ ये सिर फिर झपट रहा है। राक्षस फूटी किस्मत ने सिंह को पुनः पटक मारा। था अजी मैंने कहा डूब मरो चुल्लू भर पानी में। बाकेलाल भी उस गड्ढे पर आ पहुँचा। ओह चेतक, राक्षस के प्राण खतरे में। ये राक्षस है तो क्या हुआ, इसकी टिक्का बोटी तो मैं करके रहूँगा। बाकेलाल तो क्या कर रहा है यहाँ पर? मृत्यु तुम यहाँ क्या कर रही हो? गड्ढे में राक्षस फूटी किस्मत है। एक शाप के कारण ये जब भी प्रसन्न होता था तो इस पर संकट टूटता था। स्वर्णिम रत्न मानवों के लिए दो हितकारी है तो हितकारी है किंतु दैत्य दानवों के लिए अहितकारी, अर्थात उल्टे प्रभाव वाला। अब तो इस पर जल्दी जल्दी मृत्युकारी संकट टूटेंगे। अजी मैंने कहा वो चू, वो चूड़ियाँ पहन लो जो मानवों की स्त्रियाँ पहनती हैं। अगर राक्षस तुम्हारे यहाँ तो मारा गया तो फिर स्वर्णिम रत्न का क्या होगा? स्वर्णिम रत्न मरने वाले के साथ ही गायब हो जाएगा। नहीं, स्वर्णिम रत्न तो मुझे चाहिए। यदि रत्न राक्षस के साथ ही गायब हो गया तो राजा स्वर्ण सिंह का तो मुझे पता नहीं, किंतु मैं तुम्हारे हाथों अवश्य मारा जाऊँगा। हाँ वो तो है, रत्न के गायब होते ही राजा को भी मैं मार डालूँगी। बाकेलाल ने चेतक की पीठ से धनुष बाण उतारा और मैं राक्षस को मरने नहीं दूँगा। साए मरो दुष्टों। बाकेलाल, तूने राक्षस को मेरे हाथों से बचाकर मुझे पुनः क्रोधित कर दिया है। अब तू नहीं बचेगा। तुमने मुझे वचन दिया था, मृत्यु देवी के अचार चढ़ाने पर तुम यज्ञ पूर्ण होने तक मेरा बाल भी बाका नहीं करोगी। तब बाकेलाल ने लताओं की रस्सी बनाकर गड्ढे में फेंकी। राक्षस फूटी किस्मत, ये लो, इसे पकड़कर ऊपर आ जाओ। ठीक है, इस बार तो तूने राक्षस को बचा लिया, किंतु अगली बार यह नहीं बचेगा। मृत्यु राक्षस फूटी किस्मत को दिखाई नहीं पड़ रही थी। राक्षस भाई, तुम जो रत्न राजा स्वर्ण सिंह के महल में चुरा कर भागे हो वो मुझे दे दो, क्योंकि उसके कारण मृत्यु तुम्हारी शत्रु बन गई है। तुम झूठ बोल रहे हो, मैंने तो सुना है कि राजा की मृत्यु इसी रत्न के कारण टली हुई है। हाँ, किंतु ये रत्न तुम पर प्रभावी नहीं है। मेरी बात का प्रमाण है। अभी अभी तुम्हारा गड्ढे में गिरकर मृत्यु के चंगुल में फंसना। यदि मैं समय रहते सिंहों को ना मार देता तो वो तुम्हें खा जाते।
वो रत्न मानवों और राक्षसों पर अलग अलग प्रभाव उत्पन्न करता है। अभी भी समय रत्न मुझे दे दो। ये झूठ कह रहा है, उसे रत्न मत देना। ओह, राजा स्वर्ण सिंह, राक्षस भाई, मैं तुम्हें इस रत्न का प्रहरी बनाता हूँ, जिससे कि मेरे प्राण तो बचे ही रहेंगे, तुम्हारे भी प्राणों का संकट टल जाएगा। वास्तव में बांकेलाल छल से वह रत्न मुझसे प्राप्त करके मेरे और तुम्हारे प्राण संकट में डालना चाहता है। रत्न उसे हरगिज मत देना। राजा अपने प्राण बचाने के लिए झूठ बोल रहा है। ओह, अब ये कमबख्त सत्य भी नहीं बोलेगा, क्योंकि सत्य रत्न मैंने इसे तुरंत ही ये कहकर वापस ले लिया था कि स्वर्णिम रत्न सत्य रत्न का स्वामी एक होने पर दोनों रत्नों का फल अनिष्टकारी होता है। राक्षस भाई, इसके कहने में मत आओ, ये अपने प्राण बचाने के लिए ऐसा कह रहा है, क्योंकि इस रत्न के कारण ही इसके प्राण अभी तक मृत्यु के चंगुल में बच से बचे हुए हैं। मुझे तो ये पता है कि मेरे प्राण स्वर्णिम के कारण ही बचे हैं। थाड़ ओ! और जो कोई भी मुझसे ये रत्न छीनने का प्रयास करेगा, मैं उसे जीवित नहीं छोड़ूँगा। ओह, मुझमें तो और ताकत आ गई है। थाड़ राक्षस तो चला गया। अच्छा बाकेलाल, अब मैं भी चलता हूँ, क्योंकि अब स्वर्ण रत्न राक्षस के पास सुरक्षित रहेगा और यहाँ वृक्ष के नीचे दबा होने के कारण तुझे भी वन्य प्राणी शीघ्र ही अपना आहार बना लेंगे। अरे कोई बचाओ, इस बार मैं टहनी के नीचे नहीं दबा। सहसा बाकेलाल को कुछ स्मरण हो आया। स्वामी, अब क्या होगा? कोई वन्य प्राणी आ गया तो? घबरा मत चेतक, इससे पूर्व की कोई वन्य प्राणी इधर आ निकले, मैं स्वामी इस वृक्ष के नीचे से निकल जाऊंगा। देखा, <laughs> वृक्ष के नीचे गड्ढे नुमा इतना स्थान बचा हुआ था कि बिना वृक्ष हटाए मैं सरलता से सरक कर इसके नीचे से बाहर निकल आया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आम का अचार मृत्युम्बा देवी को चढ़ाने के पश्चात अभी मृत्यु मुझ पर घातक प्रहार नहीं करेगी। चल चेतक, राक्षस के पीछे चल, उससे रत्न प्राप्त करना बहुत आवश्यक है। बाकेलाल कुछ ही दूर पहुंचा होगा कि आ, देखा राक्षस भाई, मैंने कहा था कि तुम पर मृत्यु का योग प्रबल हो गया है, अन्यथा ये नरभक्षी वृक्ष तुम्हें न जकड़ता। इस वृक्ष को काटकर मैं तुम्हें अभी संकट से बचाता हूँ, क्योंकि मुझे इस वृक्ष से मृत्यु का भय नहीं है। मेरे नीचे लगा मेरे शिकारों की हड्डियों का ढेर देखकर कोई मेरे निकट आने का साहस नहीं करता, अतः मुझ पर कोई कुल्हाड़ी चलाने की तो सोच भी नहीं सकता, जबकि मेरी मृत्यु कुल्हाड़ी के एक ही वार से होनी थी। देखा राक्षस भाई, मृत्यु बार बार तुम पर अपना वार कर रही है। हाँ वो तो ठीक है, किंतु मैं स्वर्णिम रत्न के कारण बच गया। तुम समझते क्यों नहीं? तुम स्वर्णिम रत्न के कारण बच नहीं रहे, बल्कि बार बार मृत्यु के चंगुल में फंस रहे हो, ऐसा तुम समझते हो। हाँ हाँ। सहसा राक्षस ने बाकेलाल को एक दूसरे वृक्ष की शाखाओं में उलझा दिया। यहाँ ऐसे कई नरभक्षी वृक्ष हैं जो तेरा रक्त चूस जाएंगे। आह, ये क्या किया? मैंने तो तेरी जान बचाई है दुष्ट। अवश्य बचाई है, किंतु अपने स्वार्थ के लिए। अरे, इस वृक्ष ने तो मुझे जकड़ लिया, हुड़प्पा क्या होगा? एकाएक वृक्ष ने स्वयं ही बाकेलाल को छोड़ दिया। ओह, मैं छूट गया। पिताश्री, मैंने आपको छुड़ाया है। तू ना भी आता तो अभी मैं छूट जाता। तभी बाकेलाल, जल्दी से स्वर्ण रत्न प्राप्त कर ले, तो अन्यथा तू मरेगा। और वहाँ विशालगढ़ में पंचक के प्रभाव से मरेंगे राजा विक्रम सिंह, रानी स्वर्णलता, सेनापति एवं महामंत्री भी। तेरे पास कल सूर्यास्त तक का समय है।
बौखला आया, बाकी पुनः राक्षस फूटी किस्मत के पीछे दौड़ा। इसी धमा चौकड़ी में प्रातः हो गई है और अभी तक मुझे स्वर्णिम रत्न नहीं मिला। चल चेतक, राक्षस निकलने ना पाए। सहसा ही चेतक की गति में अंतर आने लगा। चेतक, तेरी गति धीमी क्यों हो गई है? ए, स्वामी, पाँव ही नहीं उठ रहे हैं। बाकी की दृष्टि भूमि पर पड़ी तो वो उछल पड़ा। यहाँ तो दलदल है, तू दलदल में फंस गया चेतक। भयानक दलदल मुझे अपने भीतर खींच रहा है। कोई है, मुझे दलदल से बाहर निकालो। मैं यही सोच रहा था कि राक्षस कहाँ गया, क्योंकि वो नामरात भी तो इसी ओर आया था। चेतक, दलदल से निकलने की चेष्टा कर, क्योंकि यदि हम ही दलदल से नहीं निकले तो राक्षस को कैसे निकालेंगे? वो दलदल में डूब गया तो स्वर्णिम रथ भी उसके साथ ही हमारे हाथ से निकल जाएगा। मैं तो हिल भी नहीं पा रहा हूँ स्वामी, मुझे निकालो। किंतु मैं क्यों भयभीत हो रहा हूँ? मेरे पास तो स्वर्णिम रत्न है, मुझे कुछ नहीं हो सकता। हम तो डूबते जा रहे हैं, हुड़प्पा क्या होगा? पिताश्री, छैला के रहते आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। छैला सही समय पर आया है, मैं अभी चेतक को किनारे पर खींच लेता हूँ। मैं समझ गया हूँ कि मैं जब भी होण अप्पा दिखी होऊँगा कहता हूँ कम छैला मेरी मदद को आ जाता है। अब से ध्यान रखूँगा। माँ के सुरक्षित किनारे पर पहुँच चुका था। राक्षस फूटी किस्मत, तुमने मेरा कहा नहीं माना और एक बार फिर मृत्यु के शिकंजे में फंस गए। इस बार मैं तुम्हें नहीं बचाऊँगा, ताकि तुम्हारा ये भ्रम टूट जाए कि स्वर्णिम रत्न के कारण तुम्हारे प्राण बच रहे हैं। यदि ऐसा है तो तुम स्वयं ही बचकर दिखाओ या अपने बचाव के लिए किसी करिश्मे की प्रतीक्षा करो। स्वर्णिम रत्न अवश्य मेरे प्राण बचाएगा। मैं तो और डूब गया, मैं तो और भी डूब गया। स्वर्णिम रत्न तो मुझे बचा ही नहीं रहा। मैं कंधों तक दलदल में फंस गया। अबे रत्न बचाता क्यों नहीं? अरे ये कौन है? <laughs> मैं तेरी मृत्यु हूँ, तेरा समय पूरा हो गया है। इसका मतलब यह तो मुझे नहीं बचाने वाला। बाकेलाल मुझे बचाओ, तुम ठीक कहते थे, ये रत्नी मेरी मृत्यु का कारण बन रहा है। तो फिर स्वर्णिम रत्न मेरी ओर फेंक दो। राक्षस ने रत्न बाकेलाल की ओर फेंक दिया। तभी <laughs> ये स्वर्णिम रत्न मेरा है और मेरे पास रहेगा। ओह राजा स्वर्ण सिंह, अरे कोई पकड़ो उसे, वो स्वर्णिम रत्न लेकर भाग रहा है। अरे मुझे बचाओ। लो ये रस्सी पकड़ लो। ठीक है बाकेलाल। बाकेलाल ने राक्षस को दलदल से बाहर खींच लिया। अरे ये छैला और चेतक कहाँ चले गए? वो ज़रूर राजा स्वर्ण सिंह को पकड़ने गए होंगे। चलो हम भी उनके पीछे चलते हैं। राजा की गर्दन में स्वयं अपने हाथों से मरूँगा। इधर राजा स्वर्ण सिंह घोड़ा दौड़ाता हुआ निकला जा रहा था। हा हा हा, आखिर स्वर्ण रत्न मुझे मुझे मिले गया। रुक जाओ। तभी राजा का घोड़ा रुक गया। अरे ये घोड़ा स्वयं क्यों रुक गया? क्योंकि महाराज आप जिस घोड़े पर चढ़े हो वो आपका नहीं बल्कि पिताश्री का घोड़ा चेतक है। मैंने आपको देखते ही घोड़ा बदल दिया था। घोड़प्पा चल देंगे यहाँ। क्या? तभी राजा स्वर्ण सिंह मरने के लिए तैयार हो जाओ। चेतक तुम्हें तुम्हारे राज्य की सीमा से बाहर ले आया है और यहाँ तुम्हें मेरे हाथों से स्वर्ण रथ भी नहीं बचा सकता। नरक जाने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि अपने जीवन में हर समय अपने प्राणों की रक्षा करने के अलावा तुमने कोई दूसरा कार्य नहीं किया जिससे कि पुण्य तुम्हें स्वर्ग के रूप में प्राप्त हो। नहीं। तभी चेतक ने राजा स्वर्ण सिंह को उछाल दिया। हैं, उतर मेरी पीठ से। आ।
राजा धाड़ से सिर के बल गिरा और उसका माथा पत्थर से टकरा गया। बांकेलाल, ये लो स्वर्णिम रत्न, मैं तुम्हें देता हूँ। जीवन के अंत में ये एक अच्छा कार्य करने पर शायद मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो। आ, ये तो तुमने अकलमंदी का कार्य किया है राजा। सिर में लगी चोट से राजा स्वर्ण सिंह की मृत्यु हो गई। बांकेलाल, इसकी आत्मा को यमराज के पास पहुंचाकर अब मैं तुरंत विशालगढ़ पहुंचूँगी ताकि उन चारों की आत्माएं भी ला सकूं। ये तो मेरी गर्दन मरोड़ने से पहले ही मर गया। सहसा पंचक प्रकट हुआ। हे हे, साथ से स्वर्णिम रत्न प्राप्त करके तुमने तो उसके पास से प्रभाव प्रभाव से अपने प्राण बचा लिए बात से बांकेलाल, किंतु शेष चार के प्राण तभी बचेंगे जब ता से तुम सभी रत्नों को यज्ञ स्थलों तक पहुंचा दोगे। बनाओगे और पंचक प्रभाव समाप्ति का समय सात से सूर्यास्त के साथ ही समाप्त हो जाएगा, जबकि तुम्हें विशालगढ़ पहुंचने में लगेंगे तीन दिन। भाग चेतक, अब स्वामी को कैसे समझाऊं कि मैं कितनी भी तेज दौड़ लूं किंतु सूर्यास्त तक विशालगढ़ नहीं पहुंच सकता। बांकेलाल के कारण ही बच सके मेरे प्राण। मैं दुआ करता हूं कि बांकेलाल समय से विशालगढ़ पहुंच जाए। वो मारा पापड़ वाले को, मुझे कौन सा उन चारों के प्राण बचाने, मेरे तो बच गए। इस बार तो मोटे मच्छर को पंचक व मृत्यु से कोई नहीं बचा सकता। चलो मेरा नाम भी नहीं लगेगा, क्योंकि मैंने मैं तो पूरी ताकत से घोड़ा दौड़ा रहा हूँ विशालगढ़ पहुँचने के लिए। चेतक भाग और तेज भाग। विशालगढ़ में सूर्यास्त पर लगी थी सबकी निगाहें। सूर्यास्त होने को है और बांकेलाल अभी तक नहीं आया है अनमोल रत्न लेकर। वो तो अभी आधे रास्ते में भी नहीं पहुंचा होगा और मैं तो आ भी गई महान पंचक के आदेश पर तुम्हारी आत्माएं ले जाने। इसी क्षण से तुम्हारी मृत्यु का योग आरंभ होता है। ठहरो, बांकेलाल आ पहुंचा है। नहीं, ये नहीं हो सकता, मेरी आंखें मुझे धोखा नहीं दे सकती। ये तो मोटा मुच्छड़ी है, तो क्या मैं विशालगढ़ आ पहुंचा? पिताश्री, हम सूर्यास्त से पूर्व विशालगढ़ आ पहुंचे। अब घोड़े से नीचे उतरो। ये तो छैला की आवाज़ है। हाँ, जब आपने कहा वो हमारा पापड़ वाले को तो मैं आ गया था। मैंने सोचा चलो अब आ ही गया हूँ तो आपके घोड़े की गति बढ़ाकर आपको तुरंत विशालगढ़ ही पहुँचा दूँ। आखिर आपके प्रति मेरा भी तो कुछ कर्तव्य बनता है। बेड़ा गर्क, मैंने क्यों बोला वो मारा पापड़ वाले को? ये कमबख्त मेरा क्या क्या बोलने पर आता है। बोलो बांकेलाल की जय। कृपया आप मुझे आज्ञा दें, क्योंकि मेरी इच्छा भी पूर्ण हो गई है और आपका अभियान भी, और फिर आना जाना लगा ही रहेगा। किंतु पुत्र, कुछ दिन तो रुको। कर आ, आपने मुझे पुत्र कहा। ये शब्द सुनने के लिए तो मेरे कान तरस गए थे। पिताश्री, अब मुझे तुरंत जाना होगा। सुखी रहो पुत्र। बांकेलाल, शीघ्रता से पांचों रत्न पुरोहित जी को दे दो। लीजिए पुरोहित जी अनमोल रत्न। सत्यानाश हो तेरा छैला। अब पंचक का प्रभाव हट जाएगा। मृत्यु पंचक के साथ वापस लौट गई। भविष्य में पास पंचक को कभी मत भूलना। यज्ञ के पश्चात सभी रत्न भी यथास्थान पहुंच गए। बोलो बांकेलाल की जय। बांकेलाल, दे पुच्ची, बड़े दिन हो गए। बेड़ा बेड़ा गर्क। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बांकेलाल सीरीज के अगले कॉमिक विशेषांक दिव्य सुंदरी में। तब तक के लिए धन्यवाद।